तो सभी को जय हिंद। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो आपका जो सेशन है, आई थिंक मेरी आवाज़ सभी को साफ सुनाई दे रही होगी। तो जीके के हम बढ़िया से क्वेश्चंस करेंगे और ध्यान रखिएगा इन क्वेश्चनों में से ही आप पर के एग्जाम में अग्निवीर आर्मी का जो एग्जाम है, चाहे वो जनरल ड्यूटी सोल्जर का हो, क्लर्क का हो या टेक्निकल का हो, तो उसमें आपके इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कि 2032 में आपका ओलंपिक का आयोजन कौन सी जगह किया जाएगा। तो यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि 2032 में तो कहाँ पर किया जाएगा, 2024 में ये फ्रांस में होगा यानी अगले साल। उसके बाद 2028 में ये कहाँ पर होगा, यूएसए में होगा। और 2032 में ये कहाँ पर होगा आपका, ऑस्ट्रेलिया में। अभी जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की जो मीटिंग है वो इस साल भारत के मुंबई में होने वाली है और इसमें ये बात कही जा रही है कि 2036 में ओलंपिक की मेजबानी भारत को दी जाए। 2036 में ओलंपिक की मेजबानी भारत की दी जाए। खैर अभी ये ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किया गया है। इसके बाद आ, अभी देखो, अभी 2020 वर्ल्ड कप चल रहा है, ठीक है, लेकिन इससे पहले आपका क्या हुआ था, आपका 50 ओवर्स वाला वर्ल्ड कप हुआ था। ये आपका न्यूजीलैंड में हुआ था और इसको किसने जीता, ऑस्ट्रेलिया ने। इंडिया इसमें फाइनल तक पहुंचा था और हार गया था ऑस्ट्रेलिया से। फिर आपका है जो हमारी वुमेन क्रिकेट टीम है जो अभी 2020 वर्ल्ड कप खेल रही है और अंडर 19 वुमेन टीम ने तो वर्ल्ड कप भी जीता, साउथ अफ्रीका में हो रहे हैं दोनों। तो कॉमनवेल्थ गेम्स में जो भारत की महिला क्रिकेट खिलाड़ियां थी उन्होंने सिल्वर मेडल, यहाँ पर भी ऑस्ट्रेलिया से हम हार गए थे। Okay, clean and jerk, clean and jerk कौन से स्पोर्ट, आपके एग्जाम में स्पोर्ट्स से, खेलों से संबंधित टर्म्स पर आधारित आपसे क्वेश्चन पूछे जाता है। तो क्लीन एंड जर्क, मीराबाई चानू का नाम तो आपने सुना ही होगा, मीराबाई चानू जी। ओके, ओलंपिक्स में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था और आपका कॉमनवेल्थ में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। तो ये क्लीन एंड जर्क जो है आपका कौन से खेल से संबंधित होता है, क्लीन एंड जर्क आपका वेट लिफ्टिंग से संबंधित होता है। रोप ए डोप, ये भी शब्द कई बार पूछा जाता है। रोप ए डोप क्या होता है, रोप। अब यहाँ पर देखो कि कौन से गेम में रोप यूज की जाती है, तो बॉक्सिंग में यूज की जाती है, क्योंकि बॉक्सिंग का जो रिंग होता है उसके चारों ओर रस्सियां बनी रहती है। तो अगर कोई खिलाड़ी अपने प्रतिद्वंदी यानी अपोनेंट को रोप तक ले जाके उसे वहां पर उस पर पंचेस कई सारे मारने लगता है और उसको एक तरीके से ब्लॉक कर दिया जाता है, उसे बोला जाता है रोप ए डोप। ओके।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अगर हमारे भारत में राष्ट्रपति का पद आकस्मिक रूप से खाली हो जाता है, ओके, अगर भारत में राष्ट्रपति का पद आकस्मिक रूप से खाली हो जाता है तो उसे कितने दिनों में, राष्ट्रपति का पद हो उपराष्ट्रपति का पद हो, उसे छः महीने के भीतर हमें फिलअप करना ही होता है, उसे छः महीने के भीतर हमें फिलअप करना ही होता है। फंडामेंटल ड्यूटीज संविधान के कौन से भाग में? देखो ये फंडामेंटल ड्यूटीज जिन्हें हम मौलिक कर्तव्य बोलते हैं, ये पहले संविधान के भाग में नहीं थी। इनको हमने बयालीसवां संविधान, ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, ठीक है, भारत के संविधान में इनको जोड़ा था। बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत 1976 में इन्हें भारत के संविधान में जोड़ा था। और ये कौन से भाग में दे रखे हैं? भाग, जी हाँ आकाश आपने सही आंसर दिया, पार्ट फोर ए में। यस विपिन दुबे आपने भी सही आंसर दिया, वेरी गुड। चलिए उदय सिंह, अभी मेरे को उसके बारे में जानकारी नहीं है, जब होगी तब आपको पता लग जाएगा, अभी आप इन पे ध्यान दीजिएगा। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है। मौलिक अधिकार नहीं है। हमारे भारत के संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद चौदह से लेके अनुच्छेद बत्तीस तक छह प्रकार के मौलिक अधिकार दे रखे हैं, ठीक है। उसमें एक मौलिक अधिकार आता है शिक्षा का अधिकार। ये शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस का या आर्टिकल 21 ए में आता है और इसके लिए एक साथ साथ लिख ले करो। इसको जो भारत के संविधान में जोड़ा गया था छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के तहत इसे भारत के संविधान में जोड़ा गया था। राइट टू स्पीच आपका अनुच्छेद 19 में आता है और राइट टू लाइफ अनुच्छेद 21 में आता है। ये राइट टू लाइफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन राइट टू इंफॉर्मेशन एक आपका क्या है, मौलिक अधिकार नहीं है, ये एक आपका लीगल राइट है या एक तरीके से कहें मौलिक अधिकार है। ध्यान रखिएगा राइट टू इंफॉर्मेशन, ये जो कानून है राइट टू इंफॉर्मेशन, ये कब लागू किया गया था? ये सन 2005 में इसको लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन, राइट टू प्रॉपर्टी। ये राइट टू प्रॉपर्टी पहले ये भी आपका क्या होता था, एक मौलिक अधिकार होता था, लेकिन बाद में इसको क्या बना दिया गया, इसको एक विधि अधिकार यानी लीगल राइट बना दिया गया। आगे चलकर इसको क्या बना दिया गया, एक विधि अधिकार यानी लीगल राइट बना दिया गया। तो चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में इसे अनुच्छेद 31 से निकालकर, ठीक है, आर्टिकल 31 में आपका ये होता था, अनुच्छेद 31 से निकालकर इसको आर्टिकल 300 ए या अनुच्छेद 300 का में डाल दिया गया और ये क्या बन गया, एक विधि अधिकार बन गया। ओके ओके डीआरडीओ क्या हाल है। हम्म अगला क्वेश्चन, संसद का संयुक्त सत्र। देखो संसद का संयुक्त सत्र आपका आर्टिकल 108 में आता है। इसको जो आवाहन जो इसका किया जाता है, आवाहन, ठीक है, आवाहन जो इसका करते हैं यानी इसको जो बुलाते हैं, सम्मान वो तो राष्ट्रपति, लेकिन अध्यक्षता जो करता है लोकसभा स्पीकर। भारत के इतिहास में तीन बार हुआ है, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ अठहत्तर और सन 2002 में हुआ है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन का। जी हाँ, CRPF जीके जिस भी एग्जाम में आती है उसमें आएंगे आप। ओके <clears throat> चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हम्म चलिए, डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने संविधान के कौन से अनुच्छेद को क्या कहा था? भारत की हृदय और आत्मा कहा था। जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। What will be the answer of this question? ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आप लोग इसको बहुत आराम से इसको दे दोगे। बताओ जल्दी क्या होगा इस क्वेश्चन का answer. What will be the answer of this question कि भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद को क्या कहा गया है? संविधान की हृदय या आत्मा कहा गया है। तो ध्यान रखिएगा, ये तो आप सभी जानते हो कि अनुच्छेद जो आपका बत्तीस है इसको भारतीय संविधान की हृदय और आत्मा कहा जाता है। जब भी आपके मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स आपसे छीने जाते हैं तो आप उनको लागू करवा सकते हैं अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। ओके, चलो बहुत बढ़िया। आपको बताना है कि किसके पास ये अधिकार होता है कि कोई बिल, ओके, कोई विधेयक, वित्त, धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय कौन करता है। देखो अनुच्छेद 110 में आपका धन विधेयक दिया गया है और धन विधेयक, एक चीज और ध्यान रखना, केवल लोकसभा में, धन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाता है और कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है इसका निर्णय केवल कौन कर सकता है? लोकसभा स्पीकर कर सकता है। कौन कर सकता है? लोकसभा स्पीकर। ओके, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। भारत के प्रथम विधि अधिकारी किसको माना जाता है? तो भारत का जो प्रथम विधि अधिकारी है वो अटॉर्नी जनरल, ठीक है, या जिसको हम क्या बोलते हैं, महान्यायवादी बुलाते हैं। क्या बुलाते हैं? महान्यायवादी। जो इस समय कौन है हमारे भारत के? आर वेंकट, ठीक है, इस समय जो भारत के महान्यायवादी है वो कौन है? आर वेंकट रामानी, ठीक है, भारत के नए, ओ सॉरी, महान्यायवादी है। आपको बताना है कि who among the following is not a member of two houses, यानी निम्नलिखित में से कौन सा राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है और लोकसभा का सदस्य नहीं होता है? प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, राष्ट्रपति या रेल मंत्री। हम्म हाँ, तो अभी आपका एडमिट कार्ड अभी लाइव नहीं आया होगा, आपका आ जाएगा, परेशान ना हो। हम्म तो ध्यान रखिएगा प्रेसिडेंट, क्योंकि आपका आर्टिकल 79 क्या बोलता है कि आर्टिकल 79 है कि भाई हमारी जो संसद है यानी पार्लियामेंट, वो तीन चीज़ों से मिलकर बनी हुई है, आपका राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, तीन चीज़ों से मिलकर। तो राष्ट्रपति संसद का सदस्य नहीं होता बल्कि संसद का भाग यानी पार्ट होते हैं। हम्म, बहुत बढ़िया। अब आपको बताना है uniform civil code, uniform civil code आपका कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसे समान नागरिक संहिता बोलते हैं, ध्यान रख लीजिएगा, अनुच्छेद 44 में आता है। हमारे यहाँ आपराधिक कानून सभी के लिए बराबर है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, पुरुष महिला कोई भी हो। लेकिन जो हमारी शादी ब्याह, जमीन जायदाद से संबंधित यानी जो हमारे सिविल कानून है वो हर एक रिलीजन के अलग अलग है। तो हमारे यहाँ भारत में समान नागरिक संहिता नहीं है। अगर कभी पूछा जाए कि समान नागरिक संहिता भारत के कौन से राज्य में है, तो ध्यान रखिएगा गोवा में आपका समान नागरिक संहिता लागू की जा चुकी, मतलब लागू है उसमें काफी पहले से। सोमनाथ, पवित्र सोमनाथ पहला ज्योतिर्लिंग है और ये सोलवा अटैक था। ओके, ये सोलवा अटैक था किसका? मोहम्मद गजनी का, महमूद गजनी का, ठीक है, महमूद गजनवी। महमूद गजनवी ने सत्रह बार भारत पर आक्रमण करे थे और 1025 में इसने पवित्र सोमनाथ मंदिर को ढा दिया था। जीएसटी, देखो जीएसटी 101 संविधान संशोधन 2016 के तहत भारत में लागू किया गया 1 जुलाई 2017 से, ठीक है, जीएसटी को लागू किया। लेकिन जीएसटी सबसे पहले आपका कहाँ पर लागू हुआ था? 1954 में फ्रांस में लागू किया गया था, 1954 में फ्रांस में लागू किया गया था। चलो अगला क्वेश्चन, टीवी रिमोट जो कंट्रोल है वो किस पे कार्य करता है? ओके, टीवी रिमोट जो है, जैसे आपका टीवी रिमोट जो है ये आपका किस पे काम करता है? देखो अल्ट्रासोनिक पे तो आपका सोनार यूज होता है, ठीक है, अल्ट्रासोनार आपका सोनार हो गया। फैदो सागर की गहराई यानी डेप्थ ऑफ सी अगर मेजर करना है तो हमें फैदोमीटर का हम यूज करते हैं, ठीक है। और आपका जो माइक्रोवेव्स है ये आपका कम्युनिकेशन, चाहे वो मोबाइल हो, आपका रेडार हो, सैटेलाइट हो, इंफ्रारेड रात को, ओके, रात को आ, देखने के लिए, कोहरे में फोटोग्राफी करने के लिए भी इसका यूज़ किया जा सकता है। ओके भाई, जिसके पेपर में एग्जाम में जीके आती है वो देख सकता है, जीके सामान्य हर पेपर में एक जैसी होती है। हम्म एस्कॉर्बिक एसिड किसे कहा जाता है? विटामिन के को, ए को, डी को या सी को? एस्कॉर्बिक एसिड, तो एस्कॉर्बिक एसिड क्या होता है आपका? विटामिन सी। इसकी कमी से हमारे विटामिन सी का रासायनिक नाम है, इसकी कमी से अगर इसकी कमी हो जाए हमारे शरीर में, जिसको हम क्या बोलते हैं, डेफिशिएंसी बोलेंगे, ठीक है, डेफिशिएंसी हम इसे बोलेंगे, तो आपका कौन सा रोग हो जाता है? स्कर्वी का रोग हो जाता है। कौन सा? स्कर्वी। वैसे विटामिन के, विटामिन के का जो रासायनिक नाम है वो फाइलोक्विनोन है। विटामिन ए का रेटिनॉल है, ठीक है, रेटिनॉल। और ध्यान रखिएगा इसकी कमी से हमें रतौंधी हो जाती है, रतौंधी यानी नाइट ब्लाइंडनेस, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, ध्यान रखिएगा, काफी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। जब कौन भारत का वॉइसरॉय था, ठीक है, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस की जब स्थापना हुई थी वो था 28 दिसंबर 1885 का समय। तो 28 दिसंबर 1885 को उस समय भारत का वॉइसरॉय कौन था? यस, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ओके, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। जी हाँ, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है जो हमारा राष्ट्रीय गान है, सॉरी राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, ये कांग्रेस के कौन से सत्र में सबसे पहले इसको गाया गया था? देखो वंदे मातरम आपका 1882 में बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था और ये एक बुक में दिया गया है, इस बुक का नाम है आनंद मठ। इस बुक का नाम क्या है? आनंद मठ। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का उत्तर होगा कलकत्ता, बिल्कुल 1896, बहुत बढ़िया। और ये ध्यान रखिएगा ये बारहवां सत्र था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। ओके, ट्वेल्थ आईएनसी सेशन था और इसमें अध्यक्ष जो थे उनका नाम था रहीम तुल्ला सयानी, ठीक है, रहीम तुल्ला सयानी। ध्यान रखिएगा आपका जो राष्ट्रीय गान है और राष्ट्रीय गीत ये दोनों ही कलकत्ता में सबसे पहले गाए गए हैं। ओके जी हाँ, ये आर्मी क्लर्क के लिए भी है। अब जब जनगण मन गाया गया था, जनगण मन कांग्रेस के 1911 के कलकत्ता के सत्र में ही गाया गया था, जो कि मैं आपको बात कह रहा था। उसमें अध्यक्ष कौन थे, यानी कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे? तो पंडित बिशंबर नारायण धर या बी एन धर। बदरुद्दीन तैयब जी के बारे में ध्यान रखिएगा, 1887 में ये मद्रास में कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। और अगर कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष, तो बदरुद्दीन तैयब जी। रास बिहारी घोष नहीं, रास बिहारी बोस होना चाहिए, खैर ये छोड़ो, रास बिहारी घोष नहीं, रास बिहारी बोस है। ओके हाँ, चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा।
हम्म तो आपको बताना है साइंस, जो आर्मी टेक्निकल है ना उसमें साइंस से रिलेटेड बड़े क्वेश्चन आएंगे। As compare to pure water the body in sea will sink more, less या रिमेन सेम। तो अगर आप देखो तो डेंसिटी किसकी होती है? ओके जल्दी से बताओ, पिक्चर क्लियर नहीं है विपन दुबे, अपना ठीक करो सर, पिक्चर एकदम क्लियर आ रही है। हाँ भाई बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आपको बताना है कि अगर कोई बॉडी पानी में अगर डूब रही है तो वो समुद्री पानी में ज़्यादा डूबेगी या आपका मीठे पानी में? बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। What will be the answer. बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये, आपको बताना है कि अगर compare to pure water, okay, तो ध्यान रखिएगा डेंसिटी जो होगी आपकी प्योर प्योर वाटर की कम होगी और समुद्री पानी की ज़्यादा होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका इस क्वेश्चन का आंसर होगा, एक सेकेंड, हम्म तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन का आंसर होगा आपका सिंकलेस। इसी वजह से अगर आप देखो एक ब्लैक वो है डेड सी, मृत सागर, उसमें लवणता बहुत ज़्यादा, उसमें आदमी डूब ही नहीं सकता। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। <coughs> निम्नलिखित में से को, कौन सा कोयला सबसे ज्यादा ऊष्मा प्रदान करता? कोयला क्या होता है? कार्बन का बना होता है। तो कोयले में कई सारे प्रकार होते हैं। जो सबसे उच्च क्वालिटी का, हाई क्वालिटी का जो कोयला होता है वो आपका कौन सा होता है? एंथ्रासाइट। और इस एंथ्रासाइट को ही उच्चतम क्वालिटी का कोयला माना जाता है। और जो सबसे लो क्वालिटी का होता है okay, वो होता है लिग्नाइट, ठीक है। जो सबसे लो क्वालिटी का होता है वो कौन सा होता है? लिग्नाइट। खैर इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी फंडामेंटल क्वांटिटी है। आपकी सात फंडामेंटल क्वांटिटी है, जिसमें आपका सबसे पहले आता है मास, ठीक है। मास के बाद आपका आपका मास आता है, लेंथ आता है, ठीक है, करंट आता है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी आता है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सी आपकी फंडामेंटल यूनिट है। देखो तीन इसमें डिराइव्ड यूनिट है यानी व्युत्पन्न राशियां हैं और एक, तो अगर आप देखो तो वॉल्यूम आपकी एक व्युत्पन्न राशि है, डिराइव्ड यूनिट है, वेलोसिटी भी आपकी एक डिराइव्ड यूनिट है, फोर्स भी आपकी एक डिराइव्ड यूनिट है, लेकिन टाइम एक क्या है आपकी फंडामेंटल यूनिट है। अरे बी होगा इसका आंसर, बी होगा। वॉल्यूम कैसे होता है? वॉल्यूम को हम सेंटीमीटर क्यूब करते हैं ना, ठीक है, ओके। किलोग्राम वॉल्यूम कैसे होता है, किलोग्राम सेंटीमीटर क्यूब, यानी यहाँ मास और वो आ गया। वेलोसिटी मीटर पर सेकंड होती है। फोर्स आपका क्या होता है, फोर्स तो आपका डायरेक्शन भी बताती है ना, तो यहाँ पर देखो आपकी सेवन फंडामेंटल यूनिट होती है, जरा देखो लिख लो वो सेवन कौन सी है। सबसे पहले आपका मास यानी द्रव्यमान, द्रव्यमान का क्या होता है, किलोग्राम होता है, ठीक है। फिर आती है लेंथ, लेंथ का क्या होता है, लेंथ का आपका मीटर होता है, ओके। और फिर आपका आता है टाइम, टाइम का क्या होता है, सेकंड होता है। टाइम के बाद आपका आ, जो आता है आपका टेम्परेचर, टेम्परेचर का आपका क्या होता है, केल्विन होता है, ठीक है। फिर आपका आता है ल्यूमिनस, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसे ज्योति तीव्रता बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ज्योति तीव्रता, इंटेंसिटी। तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी का आपका क्या कितना होता है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का, इसको हम कैडिला बोलते हैं, ओके। फिर आपका इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट का क्या होता है, एम्पेयर, ओके। और लास्ट में होती है आपकी, ये एम्पेयर सही से लिख दूं, A M P E R E, ampere. और लास्ट में आपकी जो आती है वो आती है पदार्थ का परिमाण, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, ठीक है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। और जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है इसको हम किसमें मापते हैं, मोल में। तो ये आपकी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ये सात ही फंडामेंटल यूनिट है। इनके आपस में गुणा भाग करके हम डिराइव्ड यूनिट निकालते हैं, जैसे वॉल्यूम हो गया, वेलोसिटी हो गया और फोर्स हो गया, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, ओके ओके। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिफिशियल सैटेलाइट के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिफिशियल सैटेलाइट के लिए उपयोग किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा आपका जो मोबाइल फोन होता है, आपका जो रेडार होता है, ओके, आपका जो वायरलेस होता है, ठीक है, वायरलेस, और आपका जो मोबाइल फ़ोन, ठीक है, मोबाइल फ़ोन, ये सारा आपका किस पे वर्क करता है, माइक्रोवेव्स पर वर्क करता है। किस पे करते हैं, ओके, माइक्रोस पे करते हैं, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते। देखो अगर स्क्रीन ब्लर आ रही है ना तो मेरी तरफ से कोई इशू नहीं है, आप अपने मोबाइल फ़ोन में अपनी सेटिंग्स को ठीक करिए, ओके। अब जो आपको सात रंग दिखाई देते हैं, ओके, प्रिज्म में, वो किस कारण होते हैं? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जिसको प्रकाश का परावर्तन बोलते हैं, डिस्पर्जन ऑफ लाइट जिसे प्रकाश का फैलाव या प्रकाश का वर्ण विक्षेपण हम इसे बोलते हैं, या डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट यानी प्रकाश का विचलन, या प्रकाश रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो इस क्वेश्चन का आंसर जी हाँ बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि भाई हमें इंद्रधनुष रेनबो क्यों दिखाई देता है, तो हमें इंद्रधनुष दिखने का कारण क्या होता है? डिस्पर्जन ऑफ लाइट होता है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, निम्न से निम्न में से कौन किसका उपयोग ओवन में किया जाता है? तो ओवन में आपका किसका उपयोग किया जाता है? अरे आप ही कहीं खराब आ रहा है, सबका नहीं आ रहा है बेटा, ठीक है। तो आपका माइक्रोवेव का यूज किया जाता है, माइक्रोवेव ओवन होता है ना। सूर्य की ऊर्जा या किसी भी तारे की जो ऊर्जा है उसका स्रोत किसे माना जाता है? न्यूक्लियर फ्यूजन को, न्यूक्लियर फिजन को, रेडियो एक्टिविटी को या आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी को? जल्दी से बताओ, जो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है वो किसको माना जाता है? Energy is continuously created by, तो ध्यान रखिएगा न्यूक्लियर फ्यूजन। और जो आपका एटम बॉम्ब होता है, एटम बॉम्ब हो गया, न्यूक्लियर रिएक्टर हो गया, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्टर हो गया, इनमें जो आपका यूज होती है पावर वो कौन सी होती है? Nuclear fission. न्यूक्लियर फिजन आपका कंट्रोल नहीं की जा सकती। किसी भी तारे का सोर्स, किसी भी तारे या सूर्य की जो ऊर्जा का स्रोत है वो न्यूक्लियर फ्यूजन है, और नाभिकीय संलयन इसे बोलते हैं। और ध्यान रखिएगा जो हाइड्रोजन जो हाइड्रोजन बॉम्ब होता है आपका, वो भी आपका इसका है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, हर्पेटोलॉजी। ओके, हर्पेटोलॉजी आ, ये आपका किससे संबंधित है? देखो फिश यानी मछलियों के अध्ययन को हम क्या बोलते हैं? इक्थियोलॉजी बुलाया जाता है, ठीक है, इक्थियोलॉजी। जो कीड़ियों के अध्ययन होता है उसे एंटमोलॉजी बुलाया जाता है। और जो रेंगने वाले जीव हैं और जो उभयचर हैं, उभयचर जो जल और थल दोनों में रहते हैं, उनके अध्ययन को हम क्या बोलते हैं? हर्पेटोलॉजी बोलते हैं। उनके अध्ययन को हम क्या बोलते हैं? हर्पेटोलॉजी बोलते हैं। हाँ, प्रकाश वर्ष क्या होता है? तो देखो जो स्पीड ऑफ लाइट है ना, स्पीड ऑफ लाइट वो निर्वात यानी वैक्यूम में कितनी है? तीन गुना दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड, यानी तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। और निर्वात में अगर एक साल तक प्रकाश गमन करता है यानी प्रकाश चलता है, वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा? तो 9.46 10 की घात 15 मीटर, इसको हम पेंटामीटर्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। 9.46 10 to the power 15 metres, तो ये आपकी डिस्टेंस होती है। ओके ओके, ये आपकी क्या होते हैं, डिस्टेंस होते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। ऑनलाइन क्लासेस का मेरी क्लास शाम को होगी 8 बजे, जिसमें मैं क्लरिकल एप्टीट्यूड, कंप्यूटर अवेयरनेस और करंट अफेयर्स कराऊंगा। 8 बजे होगी, देख लीजिएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं। जो प्रकृति में सबसे ताकतवर मजबूत बल कौन सा है? Electrical force, gravitational force, nuclear force या मैग्नेटिक फोर्स? ओके, तो जरा बताइएगा, शाम को होगी मेरी क्लास आठ बजे। ओके, जरा बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Electrical force, gravitational force, nuclear force या मैग्नेटिक फोर्स? तो ध्यान रखिएगा, ग्रेविटेशनल फोर्स जो है सबसे सबसे कमजोर, ओके, यानी ये आपका हमारे पूरे हमारी प्रकृति में सबसे कमजोर बल कौन सा है? ग्रेविटेशनल फोर्स है। अगर ग्रेविटेशनल फोर्स स्ट्रॉन्गेस्ट होता तो ये सारे प्लेनेट एक दूसरे से चिपक जाते सन के पास, हम चल भी नहीं पाते। सबसे जो स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है वो न्यूक्लियर फोर्स है। ओके, वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स कौन सा है? न्यूक्लियर फोर्स है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी। ये क्वेश्चन ज़्यादातर बच्चे ना गलत करते हैं अगर उन्हें करवाया ना जाए। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी किसकी लोएस्ट फ्रीक्वेंसी। इस तरीके के क्वेश्चन आपके आर्मी टेक्निकल में आएंगे। देखो, एक होती है विद्युत चुंबकीय तरंग, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की शुरुआत कैसे होती है, यहाँ पर जरा देखो। सबसे पहले आती है गामा रेज, ठीक है। गामा रेज के बाद आती है एक्स रेज, ठीक है। एक्स रेज के बाद आती है आपकी यूवी रेज, ठीक है। यूवी रेज के बाद आती है आपकी विजिबल रेज, जिनके जो जिसके कारण हम देख पाते हैं चीज़ों को। विजिबल रेज के बाद आती है इंफ्रारेड, ठीक है, इंफ्रा रेड अवरक्त किरणें इन्हें बोलते हैं। इंफ्रारेड के बाद आती है माइक्रो, और माइक्रो के बाद आती है आपकी रेडियो, ठीक है, रेडियो वेव्स। अब यहाँ से देखो एक चीज बात, ये केवल आपकी कितनी हो गई, 1 2 3 4 5 6 7, ये सात ही आपकी क्या है, वेव्स होती हैं ये, ठीक है। अब अगर हम ऊपर से नीचे आते हैं तो यहाँ पर वेव लेंथ, ठीक है, वेव लेंथ आपकी क्या होती है, बढ़ती है, यानी तरंग दैर्ध्य बढ़ता है। और नीचे से ऊपर जाते हैं तो यहाँ पर इसके आपकी फ्रिक्वेंसी बढ़ती है, यहाँ पर आपकी कौन सी बढ़ती है, फ्रिक्वेंसी। तो इस आधार पर देखा जाए तो सबसे कम फ्रिक्वेंसी किसकी होगी, तो सबसे कम फ्रिक्वेंसी आपकी किसकी होनी चाहिए, अल्ट्रावायलेट देखो यहाँ पर है, एक्स रेज है, gamma, visible light option number A होगा।
ये भी क्वेश्चन गलत करके आओगे, टेक्निकल में इस तरीके के साइंस वाले क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखिएगा। ओके, चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आ, जो एयर बबल है, ठीक है, वो चमकीला शाइनी शाइनी चिकना चिकना से दिखाई देता है, या आपका जो डायमंड है, ओके, डायमंड वो हमें बड़ा रोशनी वाला यानी सफ़ेद दिखाई देता है। मृग मरीचिका, ठीक है, मृग मरीचिका जिसको हम क्या बुलाते हैं, मिराज। रेगिस्तान में हमें दिखाई देता है कि भाई जलाशय है, लेकिन होता वो रेत ही है, या गर्मियों के दिनों पर रोड पर पानी जैसा दिखाई देता है। तो ये सब किस वजह से दिखाई देता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण। पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण ये दिखाई देता है। बहुत बढ़िया, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है। तो आपको मैं बता चुका हूँ, एक्सरेज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है, एक्सरेज क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। रेडियो वेव्स भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इंफ्रारेड भी आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, लेकिन कैथोड रे आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है। कैथोड रे आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है। चलो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब आपको बताना है कि which of the which country first private launch pad has been set up Agnikul Cosmos at Sriharikota. तो श्रीहरिकोटा कहाँ पड़ता है? इंडिया में पड़ता है। आपने सुना होगा कि भाई भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट लॉन्च किया गया है। तो भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट जो है वो किसने, क्या नाम है उसका? विक्रम एस उसका नाम है, ठीक है, विक्रम एस। और वो किसने लॉन्च करा है? अग्निकुल कॉस्मोस ने लॉन्च करा है। किसने लॉन्च करा है? अग्निकुल कॉस्मोस ने इसको लॉन्च करा है। तिरपनवा करंट अफेयर्स भी आपके इंक्लूड है। तिरपनवा film festival, international film festival, ये आपका कहाँ पर आयोजित किया गया था? गोवा में आयोजित किया गया था। तिरपनवा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, जिसमें कश्मीर फाइल को इजराइल के एक निर्देशक थे, उन्होंने कहा था कि ये एक राजनीतिक प्रोपागेंडा के तहत बनाई गई ये पिक्चर है। फिर आपको बताना है बायलेटरल एक्सरसाइज अग्नि वॉरियर हमने कौन से देश के साथ करी है? अग्नि वॉरियर सिंगापुर के साथ, यूएसए के साथ, फ्रांस के साथ या इजिप्ट के साथ? देखो इजिप्ट के साथ मैंने आपको बताया है साइक्लोन एक्सरसाइज हुई है। फ्रांस के साथ हमारी एक नेवी की एक्सरसाइज हुई है वरुणा इस साल। यूएसए के साथ दिसंबर के महीने में हुई थी युद्ध अभ्यास, ठीक है, युद्ध अभ्यास। बहुत बढ़िया, आप लोगों ने इस क्वेश्चन आंसर बताया और इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। जी हाँ बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट जो योजना है ये कौन से स्टेट से रिलेटेड है, कौन से राज्य से संबंधित है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश या हिमाचल प्रदेश? तो ध्यान रखिएगा वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट जो योजना है वो आपका किससे रिलेटेड है? उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? उत्तर प्रदेश। चलो आगे बढ़ते हैं। भारत का पहला ट्राइबल विंटर फेस्टिवल ये कौन सी जगह पर आयोजित किया गया? अब विंटर फेस्टिवल तो सिंपल आपका राजस्थान में भी नहीं होगा, वेस्ट बंगाल में भी नहीं होगा और केरल में भी नहीं होगा, ठीक है। ये आपका जम्मू कश्मीर में इसको आयोजित किया गया। कहाँ पर आयोजित किया गया इसको? जम्मू कश्मीर में इसका आयोजन किया गया है। प्रसून जोशी ये सेंसर बोर्ड के भी हेड हैं जो अब भारत में है, और प्रसून जोशी जी को उत्तराखंड, ठीक है, प्रसून जोशी जी को उत्तराखंड का क्या नियुक्त किया गया? ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है, उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर इनको अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, पहली टीम जिन्होंने 500 रन स्कोर करे हैं टेस्ट में डे वन में ही, तो वो कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया, सॉरी ऑस्ट्रेलिया नहीं, इंग्लैंड है। ओके, इंग्लैंड। और इंग्लैंड के एक खिलाड़ी हैं जिनका नाम है रेहान अहमद। रेहान अहमद ने 17 साल की उम्र में डेब्यू करा और अपने पहले ही मैच में उन्होंने 5 विकेट ले ली। ओके, आगे बढ़ते हैं। पद्म भूषण, पद्म भूषण भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। पद्म सॉरी भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म विभूषण मुलायम सिंह यादव जी को दिया गया है मरणोपरांत, और फिर पद्म भूषण तो ये किसको दिया गया है? तो गूगल के जो चीफ हैं सुंदर पिचाई, उनको दिया गया। गूगल के जो चीफ हैं सुंदर पिचाई, उनको ये दिया गया है। चीफ गेस्ट्स, ओके, चीफ, तो देखो यूनाइटेड नेशन ने दो हज़ार तीस तेईस को बाजरा वर्ष यानी मिलेट ईयर घोषित कर रखा है, ठीक है। तो इसके जो अभी जो चीफ गेस्ट है, जो हमारी पहली millet smart nutritive food conclave हुई थी, तो इसमें भारत के जो कॉर्पोरेट मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, उनको चीफ गेस्ट बनाया गया था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, चीता डे कब मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा जिस दिन हमारा नेवी डे मनाया जाता है उसी दिन चीता डे। अभी 12 चीते और आए हैं मध्य प्रदेश में कूनो नेशनल पार्क में। ओके, कूनो नेशनल पार्क में। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। <clears throat> इंडियन नेवी डे आपका कहाँ पर मनाया गया था? तो इंडियन नेवी डे इस बार आपका विशाखापट्टनम में आयोजित किया गया था, इंडियन नेवी डे। अगर आपसे पूछ लिया जाए आर्मी डे, तो आर्मी डे इस बार दिल्ली से बाहर मनाया गया था 15 जनवरी को हुबली, ठीक है। आर्मी डे पहली बार दिल्ली से बाहर मनाया गया था हुबली कर्नाटका में, कर्नाटका में इसका आयोजन किया गया था। यूथ डे।
यूथ डे, तो यूथ डे भी आपका जो बारह, बारह जनवरी को, तो ये भी हमारा हुबली में इसको आयोजित किया गया था। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। भारत का पहला नेशनल कोस्टल सिक्योरिटी राष्ट्रीय तटीय सुरक्षा सम्मेलन का आयोजन कौन से स्थान पे किया गया था? तो भारत का पहला राष्ट्रीय तटीय सुरक्षा सम्मेलन आपका कोलकाता में इसका आयोजन किया गया था। कहाँ पर आयोजन किया गया इसका? कोलकाता में इसका आयोजन किया गया। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर आपकी स्क्रीन पर, मतलब प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। युद्ध अभ्यास ये ओली उत्तराखंड में, ठीक है, आयोजित ही हुआ है उत्तराखंड में ओली नामक जगह पर। तो ये किस देश के साथ भारत का हुआ है? अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि किसके साथ है, ये यूएसए के साथ है। किसके साथ है? यूएसए के साथ। चलो आपको बताना है भारतीय महिला के टीम के जो बीसीसीआई ने कोच बनाया है उनका नाम है ऋषिकेश कानिटकर। उनका नाम क्या है? ऋषिकेश कानिटकर। इस तरीके के भी क्वेश्चन आपसे में भी पूछे जा सकते हैं। ओके, <clears throat> अगला क्वेश्चन आपको बताना है इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कौन से महाद्वीप से होकर गुजरती है? दोनों। ओके, भूमध्य रेखा और मकर रेखा। तो ध्यान रखिएगा आपका ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से। यहाँ पर एक चीज को मैं आपको बताऊंगा कि जैसे आप ये इमेज में देख रहे हो, आ, एक चीज ध्यान रखिएगा कि अफ्रीका एकमात्र ऐसा महाद्वीप है, ठीक है, जिससे तीनों रेखाएं होकर गुजरती हैं। अफ्रीका एकमात्र महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं होकर गुजरती हैं। और एक चीज और ध्यान रखिएगा वो ये है, आ, आपको मैं बता रहा हूँ इस चीज को, लेकिन ओके, ये है आपका लिम्पोपो। लिम्पोपो नदी आपका मकर रेखा को दो बार काटती है। कांगो नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। और भारत में माही नदी, भारत में कौन सी माही नदी, ये भूम कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो इस तरीके के भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, आप लोगों को याद होने चाहिए। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। <clears throat> सिक्योरिटी काउंसिल, देखो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ के आपके एक तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है और एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है और एक अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है। ओके, <clears throat> चलो आ, तो आपका यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल आपके पंद्रह सदस्य हैं, जिसमें से आपके दस तो नॉन परमानेंट होते हैं, दो साल के लिए बनते हैं। भारत 2020 से 2022 तक रहा, और बाकी के पांच जो होते हैं ना परमानेंट होते हैं, जिसमें चाइना आता है, फ्रांस भी आता है, यूएसए आता है, यूनाइटेड किंगडम आता है और रशिया आता है। आपका जर्मनी उसमें नहीं आता। तो यही इसका आंसर <clears throat> क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है कि रोलैंड गैरोस नाम से किस टेनिस टाइटल को कहा जाता है। देखो सबसे पहले अगर आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया ओपन सबसे पहले होता है, ऑस्ट्रेलिया से अगर हम ईस्ट से वेस्ट चलें, फिर आपका फ्रेंच ओपन होता है। ओके, फ्रेंच ओपन, फ्रेंच के बाद आपका विम्बलडन, विम्बलडन जो होता है आपका विम्बलडन ये आपका इंग्लैंड में होता है, और फिर लास्ट में होता है यूएस ओपन। जो विम्बलडन है ये आपका घास पे खेला जाता है और फ्रेंच ओपन जो है आपका क्ले पे खेला जाता है। किस पे? मिट्टी पे। ओके, और जो फ्रेंच ओपन जिस मैदान में या जिस जगह होता है उसका नाम है रोलैंड गैरोस, तो आपका फ्रेंच ओपन को रोलैंड गैरोस के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए। और अगर देखें तो सबसे पहले विम्बलडन शुरू हुआ था 1877 में, फिर 1881 में आपका यूएस ओपन शुरू हुआ, फ्रेंच ओपन 1891 से हो रहा है और ऑस्ट्रेलियन ओपन आपका 1905 से हो रहा है। और यहाँ पर कौन सा कब होता है? सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन, क्योंकि अगर हम पूर्व से पश्चिम की ओर चलें इस तरीके से हम याद कर सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ठीक है, आपको बताना है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय आपका कौन सी जगह पे है? तो ध्यान ध्यान रखिएगा आपका स्पोर्ट्स रिलेटेड जितने भी मुख्यालय हैं वो आपके लुसाने में पड़ते हैं। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी हो गया, और जैसे अभी भारत में हॉकी वर्ल्ड कप हुआ एफआईएच, तो उसका भी मुख्यालय आपका कहाँ पड़ता है? लुसाने में पड़ता है। अच्छा, जूरिच में ध्यान रखिएगा, जूरिच में आपका फीफा का मुख्यालय पड़ता है, ये भी स्विट्जरलैंड में ही है। ओके, लुसाने भी आपका स्विट्जरलैंड में ही है। और दुबई में आपका आईसीसी का मुख्यालय पड़ता है। दुबई में किसका मुख्यालय पड़ता है आपका? आईसीसी का मुख्यालय पड़ता है। ओके, यानी हेडक्वार्टर पड़ता है। International court of criminal court, ये यूनाइटेड नेशन का है, इसका मुख्यालय आपका कहाँ पड़ता है? हेग, नीदरलैंड में। अच्छा, ब्रुसेल्स में ध्यान रखिएगा, ब्रुसेल्स जो बेल्जियम है, यहाँ पर आपका किसका? नाटो का मुख्यालय पड़ता है। आपसे ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, नाटो का मुख्यालय कहाँ पड़ता है? तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में पड़ता है। ओके, टेन डिग्री चैनल किसको अलग करता है? तो टेन डिग्री चैनल जो है आपका अंडमान को निकोबार से अलग करता है। किसको? अंडमान को निकोबार से अलग करता है टेन डिग्री चैनल। देखिए यहाँ पर आपका ये टेन डिग्री चैनल है, ये आपको दिख रहा होगा टेन डिग्री चैनल। तो टेन डिग्री चैनल आपका अंडमान को निकोबार से अलग करता है, ठीक है, अंडमान को निकोबार से। और लक्षद्वीप का एक आइलैंड है मिनिकॉय आइलैंड, तो मालदीव्स को मिनिकॉय से आठ डिग्री चैनल अलग करता है और जो मिनिकॉय को लक्षद्वीप से अलग करता है नौ डिग्री चैनल। और देखो भारत में दो वॉल्केनो भी पाए जाते हैं, एक बैरन आइलैंड और एक नारकोंडम आइलैंड। ये जो दोनों क्या हैं आपके भारत में वॉल्केनो है। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, आपको हमेशा ये याद रहेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, सैडल पीक, ठीक है, सैडल पीक जो है आपकी, ये आपको बताना है। सैडल पीक जो है आपकी निकोबार आइलैंड की सबसे ऊंची चोटी है, तो इक्कीस में पड़ती है। तो सैडल पीक आपकी जो पड़ती है ये आपकी नॉर्थ अंडमान में पड़ती है। किसमें पड़ती है? नॉर्थ अंडमान में। चलो अगला, बारह नॉटिकल माइल, ये टेरिटोरियल वाटर्स प्रादेशिक जल हम इसे बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> चलो तो बारह नॉटिकल माइल्स मतलब भारत के तट से बारह नॉटिकल माइल्स एक सागर में भूमि होती है। एक नॉटिकल माइल अट्ठारह मीटर के बराबर होता है, तो ये आपकी दूरी होती है 21 किलोमीटर की। कितनी दूरी होती है? 21 किलोमीटर की। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। देखो ये आपका प्रादेशिक जल होता है बारह नॉटिकल माइल्स, ये एक तरीके से बाउंड्री होती है। अगर इस कोई इसको क्रॉस करके बिना भारत की इजाज़त के आता है तो इंडियन नेवी या कोस्ट गार्ड उसको अरेस्ट कर सकते हैं, उसको ख़त्म भी कर सकते हैं, ठीक है। आपके भारत के कितने राज्यों के पास कोस्टल स्टेट है, मतलब समुद्र तट है? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। What will be the answer of this question कि भारत के कितने राज्यों के पास कोस्टल स्टेट है। ओके, हम्म, पीडीएफ आपको मैं दे दूंगा, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। What will be the answer? तो ध्यान रखिएगा नौ, वेरी गुड। तो भारत के नौ राज्य हैं जिनके पास कोस्टल स्टेट है, जिसमें आपका जम्मू, गुजरात, गुजरात की तो सबसे लंबी है, फिर महाराष्ट्र, गोवा, गोवा की सबसे छोटी है, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। तो भारत के नौ राज्य हैं जिनके पास क्या है, कोस्टल प्लेन्स है, ध्यान रखो। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। आपको बताना है ऐसे राज्य, ऐसा राज्य जिसकी सीमा तीन देशों से लगती है, नेपाल से, भूटान से, चाइना से। ओके, ऐसा राज्य भारत का जिसकी सीमा तीन देशों के साथ लगती है, मेघालय होगा, वेस्ट बंगाल होगा, सिक्किम होगा या अरुणाचल प्रदेश होगा। देखो अरुणाचल प्रदेश की सीमा तीन देशों से लगती है, वो है आपका भूटान, ओके, चाइना और आपका म्यांमार, ठीक है। वहीं वेस्ट बंगाल की भी तीन से लगती है, बांग्लादेश, बांग्लादेश, भूटान और नेपाल। ओके, और आपका जो सिक्किम है ऑप्शन नंबर सी, जी हाँ बिल्कुल, सिक्किम की जो सीमा है वो आपका नेपाल, भूटान और चाइना से लगती है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर देखो तो इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा। तो अगर आप यहाँ पर क्लियरली देख पा रहे हो, ये आपका इधर क्या है, वेस्ट बंगाल है। वेस्ट बंगाल की सीमा देखो किससे लग रही है, आपका इधर ने, इधर नेपाल से लग रही है, इधर की तरफ आपका भूटान से लग रही है, और इधर तो है ही बांग्लादेश के साथ। सिक्किम आपका ने, नेपाल, चाइना और Bhutan, Arunachal Pradesh China, Bhutan and Myanmar. इस तरीके से आप याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब ये आपके सामने बता रखा है गुरु शिखर। गुरु शिखर आपका जो है अरावली जो माउंटेन रेंज है भारत में, ठीक है, अरावली पर्वतमाला, उसकी सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, और जो डोडा बेटा है वो नीलगिरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है, highest peak of Nilgiri mountains. Okay, और उसके बाद अनाईमुडी, अनाईमुडी की जो सबसे ऊंची, अनाईमुडी है दक्षिण भारत यानी साउथ इंडिया की सबसे ऊंची चोटी है, ये आपका किसकी है, अन्नामलाई हिल्स। और धूपगढ़ आपकी जो है सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी के। खैर तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा two three one four. Okay, two three one four यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। ओके, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन, अब देखते हैं कौन सा माउंटेन पास कौन सी स्टेट में, आप में से कितने लोगों को ये याद है। तो देखो जोजिला जो पास है ये आपका श्रीनगर और लेह को जोड़ता है। ठीक है, श्रीनगर और लेह को, तो ये जम्मू कश्मीर में हुआ। बारालाचा ला पास आपका लेह और हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है। ठीक है, झेलेपला पास आपका चीन और सिक्किम को जोड़ता है, और नीति पास आपका चीन और उत्तराखंड को। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ये बड़ा कंफ्यूजन हो गया, रुको उसमें। ओके, इस, इसका, इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि ए का तो होगा फोर, ठीक है, और बी का होगा आपका थ्री, और सी का होगा आपका वन, और डी का होगा आपका टू। तो फोर थ्री वन टू यानी ऑप्शन नंबर बी इसका right answer, option number B इसका राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपको बताना है भारत का ऐसा राज्य है जिसके तीनों तरफ अंतर्राष्ट्रीय रेखा है। जरा देखें कितने लोग बताते हैं। भारत का ऐसा राज्य जिसके तीनों तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है, इंटरनेशनल बाउंड्री है। तो नागालैंड, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल या असम, क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा त्रिपुरा, अभी इलेक्शन भी होने वाले हैं त्रिपुरा में, इसके तीनों तरफ आपका क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। अगर आप यहाँ पर देखें तो ये आपको देखो, ये आपको दिख रहा है इधर, ठीक है, ये आपको इधर दिख रहा होगा, दिस इज त्रिपुरा, और त्रिपुरा के तीनों तरफ आपका क्या है, बांग्लादेश है। त्रिपुरा के तीनों तरफ आपका क्या है, बांग्लादेश है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि विच निम्नलिखित में से कौन सा वेस्टर्न कोस्टल लाइन का पार्ट नहीं है। देखते हैं आप में से कितना बताते हैं। देखो हमारे भारत में ना समुद्र तटीय मैदान है, ठीक है, तो अगर देखो तो ये वाले आपके वेस्ट के हो गए, ठीक है, ये आपके वेस्ट के हो गए और ये आपके ईस्ट के हो गए, ठीक है। तो वेस्ट में कौन कौन आता है, काठियावाड़ गुजरात का, महाराष्ट्र और गोवा का कोंकण, मालाबार केरला का, कोरोमंडल आपका ईस्ट में तमिलनाडु का, आंध्रा आंध्रा का, उत्कल उड़ीसा और बिहार का। तो क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वेस्टर्न कोस्टल प्लेन का पार्ट नहीं है। तो ध्यान रखिएगा जो आपका तूतीकोरिन है, ठीक है, तूतीकोरिन जो है ये आपका तमिलनाडु में पड़ता है। किसमें पड़ता है, तमिलनाडु में। ओके, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ओके, अगला क्वेश्चन, चलो आज के लिए इतना ही क्वेश्चन करते हैं क्योंकि अभी हमारी दूसरी क्लास है। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। इसमें क्वेश्चन आपको पीडीएफ के लिए मिल जाएंगे और सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। ध्यान रखिएगा अगर आप हमारे बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी आपके लिए बहुत बढ़िया ऑफर है कि आप Y one nine one code को यूज़ करके आर्मी, नेवी, एयरफोर्स या AOC के लिए अगर आप कंप्लीट बैच चाहते हैं जिसमें आपको general knowledge, English, mathematics, science अच्छे से पढ़ाई जाए कंसेप्ट वाइज, जिसमें आपको प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन, ये बैच ऑलरेडी शुरू हो चुका है। आज इसमें मेरी दूसरी क्लास थी। करंट अफेयर्स के एमसीक्यूज, प्रैक्टिस एमसीक्यूज का पीडीएफ देते हैं, लेक्चर का पीडीएफ मिलता है और आपको कंसेप्ट वाइज पढ़ाया जाता है। तो अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत बेनिफिट रहेगा और आपको जिस एग्जाम की प्रिपरेशन करो उसे तो क्लियर करेंगे, उसके बेसिस पर आप और भी एग्जामिनेशन को अप्लाई करके क्रैक कर सकते हैं। तो Y one nine one discount code को यूज़ करके आप जस्ट 77% डिस्काउंट पे ओनली 1057 रुपीज़ में आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ आपका बताएं कि इंटेलिजेंस ब्यूरो, इसका भी एग्ज़ाम अभी थोड़े दिनों में आ जाएगा आपका। इसमें तो आपको 40 मार्क्स का, 20 मार्क्स का जनरल नॉलेज, 20 मार्क्स का करंट अफेयर्स इसमें आता है। तो इंटेलिजेंस ब्यूरो के बैच को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Y one nine one discount code को यूज़ करके आप जस्ट वन नाइन हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़ में आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ अगर मैं बात करूं आप CISF, तो ये बैचेस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ये आप ओनली 1379 रुपीज़ में। और महाशिवरात्रि का ऑफर चल रहा है, भगवान शिव का आशीर्वाद आप पर हमेशा बना रहे। तो Y one nine one discount code को यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, आप हमारे महापैक डबल वैलिडिटी को ले सकते हैं। महापैक में क्या होता है कि आपको हमारे सभी बैचेस का एक्सेस होता है, ठीक है, सभी बैचेस का एक्सेस होता है। ओके, हाँ, तो ध्यान रखिएगा आपका जो एक साल का बैच है, ठीक है, वो आपका आज आपको दो साल के लिए मिलेगा और जो छः महीने का है वो आपको एक साल के लिए मिलेगा। तो महापैक में आपको क्या मिलता है, जितनी भी डिफेंस अड्डा की क्लासेस हैं, टेस्ट सीरीज हैं, वीडियोज़ हैं, ई बुक्स हैं, ये सभी आपको उसमें प्रोवाइड की जाती है। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। सेशन को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। Adda247 की एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड करिएगा। इस पर आपको current affair, daily quiz, job alert, subject wise quiz, magazine, power capsule, notes, articles, videos, ये सभी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। ओके, सो इस चीज़ को ध्यान रखें और सेशन को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें defence adda247 को। और आपसे मुलाकात होगी अब शाम को सा आठ बजे, जिसमें मैं CRPF के लिए clerical aptitude, computer awareness, current affairs और जीके का एक बढ़िया एक डेढ़ घंटे की क्लास लेकर आऊँगा, तो उसको आप ज़रूर अटेंड करेगा। Thank you very much, God bless you all, bye bye.